औकात दिखाने का काम Ramesh Bidhuri ने किया है। वो मंत्री बनते तो भी इतना बड़ा काम नहीं करते जितना बड़ा काम उन्होंने इस स्टेटमेंट से किया है। और ये औकात दिखानी चाहिए, हर मंच पे दिखानी चाहिए, इसलिए हम उनके साथ हैं।
पर Danish Ali जो हैं वो लगातार ये कह रहे हैं मैं डिप्रेशन में चला गया हूँ, बहुत बुरा हाल है, मुझे नींद नहीं आ रही है, इस तरीके का।
अगर मुसलमान को मुसलमान कहने से और उसकी धार्मिक मान्यताओं के परिचय देने से डिप्रेशन में जा रहा है तो कच्चा मुसलमान है। वैसे भी Danish Ali असली मुसलमान नहीं, जिसने भारत माता की जय का विरोध किया वो गद्दार है।
हर पार्टी का नेता जो है Danish Ali के घर जा रहा है, वहाँ फोटो खिंचा रहा है, राहुल गांधी हो चाहे संजय सिंह हो, आपको नहीं लगा कि एक बार जो है हमें Suresh Chavhanke को भी एक बार जाना चाहिए Danish Ali के साथ?
ये जो पिपली लाइव है ना, याद है ना पिपली लाइव, तो वो चल रहा है। मैंने तो कहा है Danish Ali को कि मुझे चलते चलते दे दो। लड़ाई मोदी के विरुद्ध नहीं है, लड़ाई हिंदू के विरुद्ध है। लड़ाई भाजपा के विरुद्ध नहीं है, लड़ाई हिंदू के विरुद्ध है। लड़ाई 2024 की नहीं है, लड़ाई गजवा हिंद की है। इसलिए मोदी तो निमित्त है, भाजपा जाएंगे तो लड़ाई समाप्त होगी नहीं, ये लड़ाई सनातन के समाप्ति की है। और इसलिए इस लड़ाई में हमने राजनीतिक दृष्टिकोण से नहीं देखना है, सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के दृष्टिकोण से देखना है।
नमस्कार, मैं हूं ऋषभ अवस्थी और आप देख रहे हैं News Tank. आज हमारे साथ स्पेशल चर्चा में जुड़े हुए हैं Suresh Chavhanke जी, जो सुदर्शन चैनल के फाउंडर हैं, साथ के साथ एडिटर इन चीफ हैं। इनसे बात करेंगे और आपको दिखाएंगे कि इनका पूरे मामले को लेकर के क्या कहना है। सबसे पहले News Tank के चैनल पर बहुत बहुत स्वागत।
और आपको शुभकामनाएं भी इस नए प्रोजेक्ट के लिए।
सर, ये बताइएगा कि आप लगातार मांग उठा रहे हैं कि भारत का हिस्सा था पीओके और वो वापस भारत में मिलना चाहिए, गिलगित बाल्टिस्तान की आप बात कर रहे हैं, पर दूसरी तरफ देश के अंदर बैठे हुए कई लोग और बाहरी ताकतों के सपोर्टिव वाले लोग जो ये कह रहे हैं कि ये जो भारत है इसमें से खालिस्तान जो है वो बनना चाहिए, उन लोगों के लिए आज यहाँ से क्या जवाब जाएगा?
भारत का हिस्सा था ऐसा नहीं कहा मैंने, भारत का हिस्सा है और वो रहेगा। ये सारा जो पीओके है, गिलगित पाकिस्तान, गिलगित बल्टिस्तान वगैरह वगैरह और भी जो क्षेत्र है जिस पर कब्जा करके रखा है, ये हमारा ही क्षेत्र था। वहाँ के नागरिक भी हमारे ही नागरिक हैं। और भारत सरकार ने कल हमारे शो के बाद वहाँ और ज़्यादा मजबूती के साथ स्टैंड लिया। हमारे साथ सेना के वरिष्ठ अधिकारी जुड़े हुए थे और हमने ये कहा कि वो क्षेत्र हमारा था, है और पाकिस्तान को खुलकर कह देना चाहिए कि अब ये जगह खाली करो। ये कल के बिंदास बोल में हमारे साथ जो सेना के छः बड़े अधिकारी जुड़े थे, जिन्होंने वहाँ ज़मीन पर भी काम किया, ऐसे लोगों ने एक साथ कहा था। और देश का इस समय ये माहौल है और कंगाल पाकिस्तान से ये क्षेत्र पुनः मुक्त करने के लिए, उसकी गुलामी हटाने के लिए इससे अच्छा क्या टाइमिंग हो सकता है, जब हिंदुस्तान का भी वर्चस्व दुनिया में अच्छा चला है। और इसलिए हमने ये कहा और हमें प्रसन्नता है कि हमारे शो के तीन घंटे बाद भारत सरकार ने यूनाइटेड नेशंस की आम सभा में ये स्टैंड लिया कि आप वो क्षेत्र खाली करो, ये हमारा क्षेत्र है।
तो ये एक ये राइट टाइम है उस क्षेत्र को लेने का, और वहाँ पर भी बड़े पैमाने पर प्रदर्शन हो रहे हैं, वहाँ के वहाँ तिरंगा फैलाया जा रहा है। मतलब कभी जो आज़ाद कश्मीर है, स्वतंत्र कश्मीर है जो हमारे साथ है, वो कश्मीर में तिरंगा जलाया जाता था, वहाँ तिरंगा गुलाम कश्मीर में लगने की तो बात भी नहीं सोची जा सकती थी। वहाँ के ही लोग पाकिस्तान का झंडा जलाकर अब तिरंगा हाथ में लेकर हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे। इससे अच्छी स्थिति और क्या हो सकती है।
आप कह रहे हैं कि वहाँ के लोग जो हैं वो खुद ही चाहते हैं कि भारत इसमें हस्तक्षेप करे और उसको शामिल।
देखिए, उन लोगों ने ये कहा कि हमको पाकिस्तान के साथ जाके क्या मिला, पाकिस्तान ने तो हमको अपना क्षेत्र भी कभी नहीं माना, हमको हमेशा लटकाए रखा, एक बफर की तरह उपयोग किया, और पाकिस्तान हमको एक्सप्लॉइट करना चाहता है। वहाँ पर जो इतने बड़े पैमाने पर नेचुरल रिसोर्सेस है उनका दोहन कर रहा है। वहाँ से बचने वाली बिजली जो बनकर उनको तिरपन रुपये में मिलेगी और नीचे पाकिस्तानियों को पाँच रुपये में मिलेगी, दस गुना महंगा मिलेगी। वहाँ इतने विपरीत नैसर्गिक स्थिति में भी वो अपना जीवन जीकर उस देश के साथ रहकर मिलेगा क्या? ये वो कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे हैं। हम तो ये कह रहे हैं कि हम सीधे उन लोगों को साम दाम दंड भेद मदद करें। हम कोई बलूचिस्तान को मदद करें वैसी मदद ये नहीं है, ये तो हमारे ही नागरिक है, और इसलिए हमारे नागरिकों को मदद करना, उनको पाकिस्तान के चंगुल से मुक्त कराना, ये हमारा कर्तव्य है, देशवासियों का भी और सरकार का भी।
जैसे आपने कहा कि हमारे नागरिक हैं और हम हमें उनका सहयोग करना चाहिए, ऐसे ही टीवी पर बैठ करके हम
मैं आपके वीडियो से अपील करता हूं कि जो लोग यहाँ पीओके के अंदर के जो हिंदुस्तानी है वो सारे लोग हमारे भाई है, और उनको साम दाम दंड भेद जो मदद चाहिए हमको संपर्क करें, हम आपके साथ हैं।
तो हिंदुस्तान की तरफ से आप पूरी अपील है ये।
बिल्कुल बिल्कुल, एक नागरिक के नाते, देशभक्त के नाते हम कर ही रहे हैं, और हम मीडिया के नाते भी उनके साथ हैं, और उनको आर्थिक मदद भी चाहिए तो हम देने के लिए तैयार हैं।
ऐसी एक अपील जो है वो पन्नू ने की है बैठ करके टीवी डिबेट में, और वो कह रहा है कि पंजाब के अंदर तमाम जो भी लोग रह रहे हैं हम उनके साथ खड़े हैं।
हाँ, लेकिन लेकिन
की मांग कभी सच हो पाएगी जिस तरीके से कभी?
सवाल ही नहीं। इस देश का खून, इस देश का जो देशभक्त नागरिक है, सैनिक है, यहाँ तक क्या कनाडा वालों को ही निपट लेना पहले। जब से ये स्टेटमेंट हुआ और भारत सरकार ने बोल्ड स्टैंड लिया है और कनाडा के लोगों का यहाँ वीज़ा बैन कर दिया है, पंद्रह हजार खालिस्तानियों के घरों को वैकेंट करने के लिए वहाँ के मूल निवासी लोगों ने, जो रेंटेड रहे, जो भी उसमें तो कुछ इनोसेंट सिख भी है, लेकिन पंद्रह हजार सिखों को घर खाली करने के लिए वहाँ के नागरिकों ने प्री मैच्योर्ड नोटिस दी है कि उनका किसी का एक साल बचा है, किसी का दो साल बचा है, किसी के कुछ महीने बचे हैं, वो एग्रीमेंट समाप्त होने के पहले हमारा घर खाली करो। ये पंद्रह हजार कैनेडियन लोगों ने स्टैंड लिया है, उनको पहले उनसे निपटना होगा।
आपने जो है मनमोहन सरकार भी देखी और मोदी सरकार के कार्यकाल भी देखे, पर आपको कभी सोचा था कि इस तरीके से कनाडा ने एक्सपेक्ट किया होगा कि भारत ये जवाब देगा कि पाँच दिन में बोल दिया उनके डिप्लोमेट को कि यहाँ से छोड़ के जाना पड़ेगा, चार मिनट में उनके राजनयिक को यहाँ से लौटा दिया?
बिल्कुल सोचा था, ये सोचने के लिए तो मेहनत करे बीस साल से, इससे भी ज़्यादा सोचा है, इससे भी ज़्यादा सोचा है। और इसलिए कल हमने कहा है कि स्ट्राइक करो, इसलिए हमने सोचा नहीं था, ऐसा कह ही नहीं सकते। वो तो वो, वो कुछ लोगों के लिए, हाँ उन्होंने नहीं सोचा होगा, वो तो उनके लिए अभी भी सपने जैसी बात है।
कनाडा कनाडा ने कभी सोचा होगा ऐसा होएगा? एक आपने देखा होगा कल जब संसद के अंदर कार्रवाई चल रही थी तो वहाँ पर कहा गया, आरोप लगाया गया Ramesh Bidhuri के ऊपर कि उन्होंने जो है इस तरीके की अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया है, उसके बाद उनकी सदस्यता जानी चाहिए। और सुबह से आप देख रहे होंगे ट्रेंड चल रहा है लगातार, पर आप अकेले हैं जो समर्थन में सबसे पहले उतर आए, क्या वजह रही?
देखिए मैंने मैंने देखिए मैंने तो मुद्दे का समर्थन किया। मैंने कहा कि Ramesh Bidhuri ने क्या गलत कहा, जिसने भारत माता की जय का विरोध किया वो गद्दार है।
वो कह रहे हैं भारत माता की जय क्यों बोले, ऐसा हमारे यहाँ पे लिखा ही नहीं है कहीं।
इसीलिए इसीलिए जो भी बातें उसने की है, Ramesh Bidhuri ने जो संसद में कहा है, मैंने उनको धन्यवाद दिया है। और रात में उनका भी फ़ोन आया था, मैंने कहा आपने रिकॉर्ड बनाया है और अब संसद के कार्रवाई से हटेगा तो भी इसमें रहेगा कि क्या हटाया गया था। तो औकात दिखाने का काम Ramesh Bidhuri ने किया है। वो मंत्री बनते तो भी इतना बड़ा काम नहीं करते जितना बड़ा काम उन्होंने इस स्टेटमेंट से किया है। और ये औकात दिखानी चाहिए, हर मंच पे दिखानी चाहिए, इसलिए हम उनके साथ हैं।
पर Danish Ali जो हैं वो लगातार ये कह रहे हैं मैं डिप्रेशन में चला गया हूँ, बहुत बुरा हाल है, मुझे नींद नहीं आ रही है, इस तरीके का।
अगर मुसलमान को मुसलमान कहने से और उसकी धार्मिक मान्यताओं के परिचय देने से डिप्रेशन में जा रहा है तो कच्चा मुसलमान है। वैसे भी Danish Ali असली मुसलमान नहीं है, वो तो दाढ़ी निकालता है, मूछ रखता है, कपड़े भी कैसे पहनता है, आपके जैसे पहन रहा है, तो कहाँ से मुसलमान हुआ? मुसलमान के पांच लक्षण हैं जो उसको धारण करने हैं, उसको तो कर नहीं रहा है, तो कहाँ से मुसलमान हुआ?
पर एक ट्रेंड ये चल रहा है कि हर हर व्यक्ति, हर पार्टी का नेता जो है Danish Ali के घर जा रहा है, वहाँ फोटो खिंचा रहा है, राहुल गांधी हो चाहे संजय सिंह हो। आपको नहीं लगा कि एक बार जो है हमें Suresh Chavhanke को भी एक बार जाना चाहिए Danish Ali के साथ?
ये तो ये जो ये जो पिपली लाइव है ना, याद है ना पिपली लाइव, तो वो चल रहा है। मैंने तो कहा है Danish Ali को कि मुझे चलते चलते दे दो, तेरा बात करते हैं।
मतलब Danish Ali को भी इनवाइट कर दिया,
हाँ कर दिया, देखते कितनी हिम्मत दिखाते हैं, देखते आते हैं तो अच्छा है।
आएगा नहीं। अच्छा ये बताइएगा कि लास्ट कमेंट, सनातन को लेकर के टारगेट पिछले कई महीनों से आप देख रहे होंगे एक के बाद एक सीरीज़ में लोग कर रहे हैं और उनके ऊपर कार्रवाई नहीं हो रही है। आपको लगता है कि एक कार्रवाई का वक्त है और भारत सरकार को एक कड़ा कदम कोई उठाना चाहिए जो सनातन को लेकर टिप्पणी कर?
जो मुझे जानता है और जो मुझे देखता है, भले ज़्यादा नहीं जानता होगा लेकिन देखता होगा, उन सबको पता है कि मैं तो यही कहता था कि लड़ाई मोदी के विरुद्ध नहीं है, लड़ाई हिंदू के विरुद्ध है, लड़ाई भाजपा के विरुद्ध नहीं है, लड़ाई हिंदू के विरुद्ध है, लड़ाई 2024 की नहीं है, लड़ाई गजवा हिंद की है। इसलिए मोदी तो निमित्त है। क्या मोदी जाएंगे तो भी ये लड़ाई समाप्त हो जाएगी? नहीं। भाजपा जाएंगे तो लड़ाई समाप्त होगी? नहीं। ये लड़ाई सनातन के समाप्ति की है और इसलिए इस लड़ाई में हमने राजनीतिक दृष्टिकोण से नहीं देखना है, सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के दृष्टिकोण से देखना है।
गणेश जी जो हैं उनको बहुत माना जाता है महाराष्ट्र के खास करके हिस्से में, और वैसे पूरे देश में ही लगातार उनकी पूजा होती है, पर किसी भी चैनल के स्टूडियो के आसपास मैंने कभी ऐसा नहीं होते देखा और किसी चैनल का एडिटर जो है वहाँ पर खड़े होकर के गणेश की कोई पूर्ति पूजा कर रहा हो, इस तरीके का दर्श दर्शन जो है सिर्फ सुदर्शन में दिखाई दे रहा है।
आएंगे ये लोग भी करेंगे, जो आज कर रहे ये कहाँ कर रहे थे, जो आज भी ये लोग कुछ कर रहे थोड़ा बहुत चीज़ें, ये भी कहाँ कर रहे थे। तो एक दिन देश के सारे चैनलों के स्टूडियो में गणपति होंगे, वो आरती करेंगे, हमें लोग फॉलो करते हैं, हमने जो जो चीज़ें की है ये भी करेंगे।
मतलब जिहाद में भी ऐसे नहीं मानते।
हाँ, सारी चीज़ों में नहीं मानते थे तो मानेंगे।
एक और लास्ट मैसेज है कि एक तस्वीर जो हमें आज सुदर्शन चैनल के स्टूडियो के बाहर दिखाई दी कि एक तरफ तो जो पीढ़ी है, नई पीढ़ी जो है वो कॉन्वेंट स्कूल की तरफ जा रही है और मदरसे में दूसरी तरफ जो दूसरे वर्ग के लोग जा रहे हैं, पर आज हमें यहाँ पर ऐसे लोग बच्चे दिखाई दिए जो मंत्रोच्चारण कर रहे हैं। ये नई पीढ़ी एक जो है,
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए यही तो आशा है हिंदुस्तान से, और एक तरफ बिगाड़ने की इतनी कोशिशों के बावजूद भी ये पीढ़ी बची है। दूसरा, आपने गणेश पंडाल में देखा होगा कि एकदम फुटपाथ पर जो भिक्षा मांगते हैं वो बच्चे भी थे। कोई भेदभाव नहीं है, आर्थिक भेदभाव नहीं, जातीय नहीं, प्रांतीय नहीं, सारा हिंदू पंडाल में स्वागत है। जो ये वीडियो को देख रहा है वो भी 27 तारीख तक शाम पौने छः बजे तक सुदर्शन में आए, गणेश जी की आरती करे और 28 तारीख को विसर्जन में आए।
सिर्फ हिंदुओं के लिए इन्विटेशन है या मुस्लिम भी आ सकते हैं?
आए, घर वापसी कराएंगे।
अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ।
तो लगातार लगातार आप सुन रहे थे सुरेश सर को, इन्होंने साफ शब्दों में कहा है जिस तरीके से पीओके को लेकर के लगातार ये मुद्दा उठा रहे हैं, भारत सरकार भी अब उन पर लेकर के जो है कार्रवाई करे और पीओके को भारत में शामिल करने के लिए तमाम जो कदम उठाने चाहिए वो उठाए। आप देखते रहिए News Tank. धन्यवाद, जय हिंद।